नमस्कार एउस्ट्वेंटी विहार की आवाज में आपका स्वागत है हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तकी कुछ प्रमुख खबरों के साथ इस वक्त की सबसे बड़ी खबर विहार के समस्ती पूर जिला से आ रही है जहां मक्थुरापूर उपी छेत्र के समस्ती पूर इलमासनगरपत पर रामनगर मस्जिद के पास दो बाइकों के बीच छुई भी शंटक कर में बाइक सवार एक व्यक्ती गंभीर रूप से जखमी हो गया जिसे स्थानिये लोगों के द्वारा इलाज के लिए सदर अस्पताल समस्ती पूर में भरती कराया गया है जहां प्रात्मिक उप्चार के बाद घायल व्यक्ती की घंभीर स्थिती को देखते हुए पी-म-सी-एच पटना रेफर कर दिया गया घटना सुबह करीब साड़े नो बजे की बताई जा रही है घायल व्यक्ती की पहचान वारिस नगर थाना क्षेतर के कस और गाव निवासी प्रमोद सिन के 35 वर्षे पुत्र में टू कुमार सिन के रूप में की गई है वहीं दुसरा बाईक सवार युवक सुरक्षित बताया जा रहा है घटना के संबंध में स्थानिये लोगों का बताना है कि घायल व्यक्ती समस्ती पूर से इलमासनगर की तरफ अपनी बाईक से जा रहा था कि उसी समय रामनगर मस्जिद के पास इलमासनगर की ओर से आ रही तेज गती बाईक सवार युवक ने उसे जोड़दार ठोक कर मार दी जिससे उत्व्यक्ती गंभीर रूप से जखमी हो गया जिसे स्थानिये लोगों के द्वारा सदर अस्पताल समस्ती पूर में भरती कराया गया जिसे ड्यूटी पर तैनात डॉक्टर्स ने प्रात्मिक उपचार के बाद पटना पीमसी एक रिफर कर दिया अभी तक के लिए बस इतना ही नमस्कार समस्ती पूर रामरा के घटना है जो अपस पे इनका बहुत हालत खराब हो गया तो हम लोग उठाब किसी तरह उठाब उठाब के इस सदर अस्पताल लाए लाए कितने बजे के घटना है यह सरे नौ बजे के घटना है यह